नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel eMitra help video में। आज का हमारा ये वीडियो श्रमिक कार्ड धारियों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट और लाभकारी है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं श्रमिक कार्ड धारियों के लिए एक खास योजना लेकर आया हूं, जिसके अंतर्गत श्रमिक कार्ड धारियों को 11 लाख तक का फायदा सरकार की तरफ से दिया जाएगा। तो अगर आप एक श्रमिक कार्ड धारी हैं तो इस वीडियो को पूरा और ध्यान से जरूर देखें, और अगर आप एक श्रमिक कार्ड धारी नहीं हैं और आपको भी अपना श्रमिक कार्ड बनवाना है तो श्रमिक कार्ड कैसे बनाया जाता है उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इस योजना का नाम है निर्माण श्रमिक अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता हेतु प्रोत्साहन राशि योजना। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर ये योजना क्या है, इसमें क्या-क्या लाभ मिलेगा, इसकी पात्रता क्या होगी, इसका फॉर्म कैसे और कहाँ से भर सकते हैं और फॉर्म भरने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो चलिए फिर जानते हैं। उद्देश्य, दोस्तों यह एक ऐसी योजना है जिसका उद्देश्य श्रमिक कार्ड धारकों अथवा उनके बच्चों को अंतर्राष्ट्रीय खेल के लिए प्रोत्साहित करना है, जिससे कि श्रमिक कार्ड धारक अथवा उनके बच्चों का खेल के क्षेत्र में विकास हो सके। अब बात करते हैं इस योजना के लाभ के बारे में। तो दोस्तों इस योजना के अंतर्गत श्रमिक कार्ड धारकों अथवा उनके बच्चों को अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता में भाग लेने पर 2 लाख रुपए, कांस्य पदक प्राप्त करने पर 5 लाख रुपए, रजत पदक प्राप्त करने पर 8 लाख रुपए और स्वर्ण पदक प्राप्त करने पर 11 लाख रुपयों की प्रोत्साहन राशि सरकार की तरफ से दी जाती है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं इस योजना की पात्रता के बारे में। तो इस योजना के अंतर्गत पंजीकृत श्रमिक कार्ड धारी अथवा अविवाहित पुत्र या अविवाहित पुत्री मान्य होगी। इसके अलावा श्रमिक कार्ड धारी समय समय पर अपना अंशदान जमा करवा रहा है तो ही वो इस योजना के लिए मान्य होगा। इस योजना के अंदर किसी भी तरह का ऑनलाइन खेल मान्य नहीं होगा। अगर श्रमिक कार्ड धारी आवेदन फॉर्म में किसी भी तरह की गलत जानकारी देकर प्रोत्साहन राशि को प्राप्त कर लेता है तो उससे ये राशि दोबारा ब्याज सहित सरकार वसूलेगी। अब बात करते हैं इस योजना में जरूरी दस्तावेजों के बारे में। तो इसमें श्रमिक कार्ड धारक का पंजीयन परिचय पत्र, आधार कार्ड और जन आधार कार्ड, बैंक पासबुक के प्रथम पृष्ठ की प्रति जहां पर उसके खाते की जानकारी हो और अंतर्राष्ट्रीय खेल से संबंधित प्रमाण पत्र की प्रति। इसके अलावा श्रमिक कार्ड धारक द्वारा आवेदन करने की तिथि से पूर्व कम से कम एक साल की अवधि में 90 दिन काम पर कार्यरत होने का प्रमाण पत्र और साथ ही भरा हुआ आवेदन फॉर्म। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स इस योजना में फॉर्म भरते वक्त काम आएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं कि इसका आवेदन कैसे और कहाँ से किया जा सकता है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आपको कंप्यूटर का नॉलेज है तो आप घर बैठे S S O I D के माध्यम से इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, या फिर आप किसी ई मित्र या सी एस सी चालक के पास जाकर इसके लिए आवेदन करवा सकते हैं। तो ये थी इस योजना से जुड़ी हुई पूरी जानकारी। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलूंगा अगली वीडियो में एक नई योजना के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।